मैं इनको लगा पक्का है नो में कुई धानली किया है भाई डॉक्टर आदित्या सर्द ने भी काफी इंटर्व्यूस लिया पाइलेन, आकाश, पीटावलू, अनकैडमिक, कुछ भी हो वो उस प्रपर को नहीं बना वो पुबिश करते हैं वो ऑफ्राइन होती है हेलो फ्रेंट्स, दिस रवनाश अन आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं कि कैसे मेजी नीट 2022 की काउंसलिंग गई न्यू रूल्स के आजाने से क्या-क्या दिक्कती आई में से काफी नीचे राइंक वाले को एप्स राइबरी ली अलॉट हो गया और मुझे एवन स्टेट कोटा से पी-म-स अलॉट नहीं हुआ जो कि मिने स्टेट का बेस्ट मेंडिकर कॉलेज है तो यह कोई रिग्राइट वीडियो नहीं है तो सबसे पहले जो मेरी प्राइटी पर थी वो थी एम्स पिछले साल के कटाउफ के हिसाब से कुछ 4-5 एम्स थी जो मुझे मिल सकते थी उसले से एम्स मदुराई मैंने अपनी लिस्ट से हटा लिया था क्योंकि मुझे साउथ नहीं जाना था और एम्स जम्व भी मैने लिस्ट से हटा गया था दो ही एम्स जो मैरा को चाहिये थे यह जो मुझे मिल सकते थे वो थे एम्स देवगार और एम्स गोहर्टी एम्स देवगार क्योंकि मेरी घर के बहुत- ready और एम्स वार्टीप वो मेरा बर्थ्प्रेस है तो मेरे को वहार लेंगोज़ यह सुन ही था तो मैं वहार से आराम से सेटल कर जाता हूँ तो यह दो एम्स थी जो मेरी लिस्ट पर थी जो मुझे उमीद था कि मुझे मिल जाता वही आपने दूसरे से के कॉलेजिस क्यों नी जो कि मुझे काफी जाला लगती है और इतनी अची financial stability नहीं जो मैं वहां दे पाऊं वो फीज और में को वर्थ इत नहीं रखता है एक लाख per year MBBS के वी कीज देना और दूसरी चीज जो थी वहां पर वो थी बॉन्ड है तो सर्विस बॉन्ड तो सर्विस बॉन्ड और यह यूपी के college इसलिए नहीं लिये मैंने क्योंकि एक तो बेंगॉल में language वाला problem हा जाता और यूपी में ठीक है language वही same है Hindi language है लेकिन मैं सुचा यूपी में जाने सच्छा है अपने PMCH में रहेंगे आलाम से मिली जाएगा पिछले साब के साब से पूरा बहोसा था है कि मिलन इस साल जहां तक उनकी infrastructure सही से बने डेफलपने ही थे या फिर उनकी OPDs चालू नहीं थी इस साल तक वो चालू हो चुकी थी दूसरी चीज जो main factor था cutoff बहाने का वो था PG reservation पिछले साल था क्या होता था कि AIMS लेने का एक ही drawback था कि आपको PG reservation से हाथ होना पड़ता था ठीक लेकिन इस साल से क्या था AIMS ने अपना PG reservation कर दिया था जिसके कारण इसकी cutoff बढ़ने वाली थी इतना तो पक्का था तो यह सब चीज सोचने के बाद round 1 की All India Kota की choice filling हुई और मैंने कुछ colleges भढ़ दे उसमें जो भी मेरे को चाहिए थे कुछ ऐसे colleges भी मैं डाल देते जो की मिल भी जाते तो मैं नहीं लेता उसमें से एक college था Guwahati Medical College और round 1 में मेरे को वही अलॉट हुआ ठीक है मेरे को AIMS का उमीद भी नहीं था round 1 में क्योंकि मुझे पता था cutoff उपर जाएगी अब इछले साल के साब से मेरे को round 1 में अलॉट होता वो round 2 में अलॉट होता एक है तो difference था में को लगा कि AIMS देवर तो अलॉट नहीं होगा क्योंकि काफी ऊपर चली गई यह rank लेकिन AIMS Guwahati जो है वो अलॉट हो सकता है second round में तो मैं अभी भी hope में था कि AIMS अलॉट हो जाएगा मुझे second round में तो मैंने क्या क्या मेरे को गवाटी मेडिका कोज लेना भी नहीं था मैं की स्टेट कोज लेना सा अच्छा PMC ले लूँगा जैसी ऑल इंडिया कोटा round 1 खतम हुआ वैसे स्टेट कोटा round 1 स्टार्ट हुई वहां पर चॉइस फिलिंग हुई जिनको नहीं पता उन्हें बता तो कि इसकी फीस वन लाक पर एनम अप्रोक्स है तो स्टेट कोटा round 1 के बाद आपकी स्टार्ट होती है और अगर आप उसको नहीं लेते हो तो आपकी जो सेक्यर्टी मनी थी पर चॉप्रीट हो जाती है आपको आपको आपस नहीं मिल तो मैंने सबसे पहल तो यह किया और जितने भी मेलको एम चाहिए थे वो रखे मैं और और अल इंडिया कोटा में और कोट कॉलेज यह बस वह रखे बाकी सब हटा दी अब राऑेक क्रुकू के लिए जो देवगर्टी एम्स सेठ खाल ही थी मैं बताना बोल गया आपको देवगर्ट एम्स में और गौरीच शीच खाली थी आट अडिक सपापके więks ते दो बताना गूल गया आई तो इसमपयसीफ को खोला इससे पहले कि हम लोग कहानी में आगे चले, जो बच्चे उनसे पूछते हैं कि हम लोग बायों की प्रेक्टिस कहां से करें, ताकि हमें आउट फ एक बुक आई है दिश्चाफ अप्लिकेशन के तरफ से, NCRT एक्स्ट्रेक्ट, पूरी NCRT से इन्होंने 6,000 प्लस प्लस प्ल आप ले सकते हो अपने NCRT में कि अच्छा यहां से बनाएं, अच्छा है, ऐसे कुशन बनते है NCRT से, इसमें आपको 26 के बाद के प्यू आई क्यू आई क्यू जो जो कि बहुत बही बात है, तो डेफिनेटी इस बुक का आप चेकाउट कर सकते हो, लिंक मैंने प्रिस्क्र में कि जो AIMS देवगर की cutoff थी, वो 5294 पो जाके रुख गई, और AIMS घौठी cutoff जो की round 1 में 6002 थी, वो बढ़ के आपकी 5817 हो गई थी, जो AIMS मुझे मिलता हो था AIMS मदूराई, लेकिन मैं इसको फिल नहीं किया था choice में, तो दो important point जो आपको इस चीज से समझना है, वो इस साल rank गई है, उससे आप 1000-1200 rank बना लो, क्योंकि अगले साल भी rank बढ़ने वाली है, कमीगी तो नहीं AIMS की, तो सिंपल से बात थी, मेरेको AIMS अलॉट नहीं हुआ था AIMS अलॉट नहीं हुआ था AIMS अलॉट के round 2 में, इसलिए मैं आप कहा गया था, state quota round 2 में चला गया कुछ दिन बाद result आता है, and boom, मेरेको फिर से NMCH पटना है लोगता है, मैं एकदम upset, भाई, यह हो कैसे सकता है, 36 closing rank गई थी, 4 seat vacant थी, 40 तक तो ऐसे ही जाना चाहिए था, मतलब किसीने seat छोड़ी नहीं, यह possible कैसे है, अभी तक आस तक ऐसा हुआ ही नहीं है, मैं को लगा कि कि result पका गलत आया है, यह possible नहीं है, कही नहीं कुछ गरवरी होगी है, मैं मौपप पका जाऊँगा, मैंने एकदम decide कर लिया था, जैसी result आया, उपर से BCEC, जो की विहार की conducting body है, medical counselling ले, उन्होंने merit list भी जारी नहीं की थी, बदब कि जो आपके list आते हैं की closing rank ये थी, opening rank आपके थी, यह सब कुछ उन्होंने नहीं निकाला था, round 2 के लिए, round 1 ने दिया था, उन्होंने, round 2 नहीं दिया था, इनकी बहुत गंधी आदत थी, इन्होंने पिछले साग भी नहीं दिया था, मैंने को लगा पका इन्होंने कुछ धानली किया है, भाई, मेरी seat कहीं और मुझे तो मुझे जाना ही पड़ेगा, मेरी seat मुझे मिलेगी तब ही, जिन क्या होता है कि अगले दिन ही, फिर आपके उस पर notice आता है कि जो हमने seat आपको कल जो result दिया था, विजनल रिजल्ट वह हम आपस लेते हैं, क्योंकि कुछ technical issue था, हम फिर से एक आपका revise result जारी करे दो दिन बाद फिर से आपके जो उन्होंने बुला था, वो पब्लिश करते हैं, लेकिन उसमें कोई change ही नहीं था, फिर को इतनी हसी आई, बुखी भी था मैं उसमें क्या क्या करूं, सेम रिजल्ट पटना फिर से अलॉट हुआ, पता नहीं दो दिन का क्या एक नाटक क्यो लेकिन इस बार उन्होंने मैट लिस भी दे दी थी, तो उसमें जो ग्लोधिंग रिंग थी, पीम सीच पटना की, वो थी 39, तो अब से फ्रेक के तो फाइदा था था नहीं, क्योंकि या तो मैंने क्या किया, सबसे पहले जाके ऑल इंडिया कोटा में जो भी अभी रिस्ट सफ Allotted Candidates के रिस्ट आ चुकी थी, उन्होंने सीच मैटिक्स दी थी की मुपटमे में यह सीच बच्चे ह है इनिन था में तो मैंने क्या किया, क्या कैज से जो भी Carryman के रिस्ट जो पहले जो भी को नको और मीम स्हाने पमेंत की कहा है concur है सब्ढ़क्रा प्रिया और मैं सबस् एमसीण सेट में उसमें हाँ जाता हूं मेरी माली था कि माँपब में जाता हूं मुपप कर लेता हूं। लेकिन फिर मैंने जो यह पॉइंट देखा कि जो आपकी मुपप होती है बिहार की वह ओफ्राइन होती है। मैं नहीं करने वाला मुपप कांसी क्योंकि ओफ्राइन में बिहार में क्या हो सकता है। कुछ यहां लगते हैं उन्हीं पता है। एक और थोट जो मेरे माइंड में आया था कि जब पीम स्विच के लिए इतनी जादा माला पीटी है कि जब 36 सिर 39 गया रैंक किसी ने सीच छोड़ा ही नहीं तो पीम स्विच कहां से खाली होगा। अगर मेंको हखा से फील आता है कि प्रिआ कि पीख खाली हो सकता है कि खाली हो सकता है उन्हीं प्रमकषी। सुन-सुन के मिला college, मिला college, selection हुआ भी है नहीं हुआ है रिस्सेदार तो भाहिस साब अलग-अलग questions पूछते हैं कि भाहिस साब selection हुआ है तुम्हारा जूट तो नहीं बोल रहे हैं सुन-सुन के मैं परिशान हो गया था मैंने जाके admission ले लिया जो यह सोच रही है कि भाहिस आपने जाके admission लेने के बाद अप्ग्रेट का option कि नहीं चुछ किया है तो उन्हें मैं बता दूँ इस साब जो रूल आया था नया इसके हिसाब से यह था कि आप या तो college ले सकते थे राउंड टूब में या तो छोड़ सकते थे बतार आप जाके admission लेकर अप्रेट का option चूर नहीं कर सकते थे जैसी आपने कहीं admission लिया कहीं भी स्टेट में या फिर और जा में आप counseling से automatically बाहर हो जाओगे यह रूल था इस बार का नया तो इसलिए लोग कोई भी जो मुस्टी लोग थे ना उन्होंने राउंड टू में admission ले लिया किसी ने रिस्क लिया ही नहीं और इसी कारण जो आपने इस साल देखा होगा मॉप-प में अजी बची रेंग पर अच्छी सीट खाली है अब मैंने अपने हाग के सामने देखा कि जो 40 वाला था इसने भी मेरे साथ एक सीट के लिए जो बंदा बचा था मैं ही था अगर मैं मुप-प में जाता तो शाय मुझे मिल जाता लेकिन वही चीज वो offline counseling आया है मेरे को बनुसा नहीं है भाई भी आट पर तो जिसको भी allot वाई congratulations भाई रिस्क है तो इश्क है got real for you तो कुछ दिन दुख लगा इन बात होगा कि अगर मौप-प में जाते तो यह हो जाता ठीक है स्टेक में मौप-प में जाते पी एम से चलाओट हो जाता तो यह सब कीज़ा सोची मैंने लेकिन फिल सोचा कि यार कि अब भी सच है आपको से में यकीन करना है और आपको आगे बढ़ना इससे तो मैंने इसको पॉसिटिव भी लिया बाकी मैंने दोस्तों से बात की बहुत सारे भूलते हैं वाई कि जो तुझे college मिला है वो एम जुले से उसको नीचे रखना है मतलब मैंने बोला मैंने को आन पॉटकरम तक बहुत सकते हो जो सबसे पहरी चीज में दिमाग रही वह यह थी कि भाई जो मैंने को इतनी चोटी चीज लग रही है अभी अने चाहिए था एक तो यह चीज मैंने सोची है आदे को ठीक है जो मिला आज में खुश रहो एक क्योंकि नीच तो आपकी पूरी आपके लिए वही फाइनल है तो आप उसमें फिर रिग्रेट करें कोई फैदा नहीं है आप उसको मानो आगे चलो दूसरी चीज जिसका मैं बहुत ज्यादा एक बिलीवर आप क्या सकते हो इस बात का कि मैं मानता हूँ कि जो भी चीज आपके लाइफ में होती है बहुत अ बना लिए हैं 5 साल के and I will try my best कि मैं उसको accomplish करूँ ठीक है आप लोग तो साथ हो ही आप जर्णी देखोगे पूरी अब मैं यह एक दिनाई नहीं करूँ है कि कॉलेज मैटा नहीं करता है और जो नॉर्मल कोलेज से पढ़ते हैं वो कभी PG में राइंक लाने की सोच भी नहीं सकते हैं लेकिन ऐसा होता नहीं आपने देखा हुआ काफी एग्जैंपल्स करता है यह सेंगे लागव होती है कोचिंग नहीं बनाता हुँआ को इस वीडियो से काफी को सीखने को मिला होगा मैंने प्राइग कि जो भी मैं सोच रहा हो वह अभी आपको समझा पाओं तकि आप जब अपनी काउंसलिंग कर रहा हो या यह चीजे आपको अभी भी हंपक जब आप काउंसलिंग कराओगे तब भी आप इन चीजों को सोच के मुटिवेटर रसकते हो क्योंकि दुख ही होके कोई फाइदा नहीं है दूसरी चीज मैं भी बहुत पॉसिटिव हूँ में कोई रिग्रेट वगरा नहीं है मैं बहुत पॉसिटिव माइड़ से अपना जो हुआ है